सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम एक SECTOR के बारे में बात करने वाले हैं जो आने वाले टाइम में बहुत अच्छा बुल मोमेंटम, मैं बुल रन नहीं कहूँगा, बुल रन भी कह सकते हैं, मोमेंटम आपको बहुत अच्छा प्रोवाइड करने वाला है। यहाँ पे जो है आपको बहुत अच्छा मोमेंटम, जिस तरह से रेलवे SECTOR में कुछ दिनों में काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने मिला है, वैसा ही कुछ मोमेंटम आपको देखने मिल सकता है इसमें भी, तो ध्यान रखना इसमें भी ज़रूरी है। और स्टार्ट करेंगे वीडियो को, उससे पहले दो इंपॉर्टेंट बातें, दो तीन। सबसे पहले ये मेरा सेकंड चैनल है, फर्स्ट चैनल ये रहा, आप इसको भी जा करके ज़रूर से सब्सक्राइब करना। अपॉर्चुनिटीज़ को मैं यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करता हूँ, कहाँ पे एसएल है, कहाँ पे टारगेट है, एसएल को ट्रेल कैसे करना है, वो सब थोड़ा बहुत मैं यहाँ पर डिस्कस करता हूँ। मेन जो है आपको स्टॉक APPORTUNITY जो है, स्विंग ट्रेड APPORTUNITY यहाँ पता चलेगी, एंड उसका जो अपडेट है, किस तरह से हमें टारगेट बुक करना है, क्या हुआ आज, क्या हुआ आगे, क्या हो सकता है, किस तरह से हमें एसएल को ट्रेल करना है, वो सब जो है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और यहाँ पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहते हैं। जैसे आप अगर देखोगे मैंने H D F C, Axis, P N B ये सब डिस्कस किया हुआ है। और यहाँ पे आप अगर देखोगे तो मैंने इसको जो है अपडेट किया हुआ है कि किस तरह से आई सी आई सी आई बैंक क्या कर रहा है, ओवरऑल बैंकिंग SECTOR क्या कर रहा है, एक्सिस बैंक क्या कर रहा है, पी एन बी क्या कर रहा है, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करता हूँ मैं यहाँ पे। तो दोनों को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, दोनों एक, एक दूसरे से कोरिलेटेड है, ऑब्वियसली आपको समझ में आ ही गया होगा। स्टार्ट करते हैं। SECTOR जो आज हम बात करने वाले हैं वो यहाँ पे होने वाला है fertilizer, chemicals and fertilizer sector के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो, अ, मैंने, अ, मैं चार स्टॉक्स यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले इसे कट कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहला है आरसीएफ। अगर आप यहाँ पे देखोगे आरसीएफ में मैं इसे थोड़ा लोड कर लूँ ताकि यहाँ पे जो है, अ, कुछ और भी मैंने लेवल्स ड्रॉ किए थे वो आपको दिख जाए। ओके, आरसीएफ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है एक, अ, मैंने मार्क किया हुआ है और उसके साथ जो है टारगेट मैंने यहाँ पे मार्क किया हुआ है। इसमें एक बहुत अच्छी APPORTUNITY है क्योंकि अगर आप वॉल्यूम देखोगे काफ़ी ज़्यादा है, ब्रेकआउट भी यहाँ पे जो है आ चुका है और अब जो है मोमेंटम यहाँ पे ग्रैब होने लगा है। अगर आप देखोगे साढ़े सात परसेंट एक दिन में ऊपर था, अ, ये जो है एनएफएल है, साढ़े सात परसेंट एक दिन में एनएफएल ऊपर था, तो एक बहुत अच्छी बात है ये। और इसमें आगे भी बहुत अच्छा मोमेंटम आने वाला है। अगर आप देखोगे लगातार चार पाँच जो ट्रेडिंग डेज है उसमें ही इसमें काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिख रहा है। और, अ, मैंने इसको जो है इस पर्टिकुलर स्टॉक को डिस्कस किया हुआ है इस चैनल के एक वीडियो में जो अभी तक नहीं आया है, लेकिन कल सुबह आ जाएगा, इसीलिए जा करके आप सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑल पे सेट करके रखना। हम बात करने वाले हैं सेकंड जो हम बात करेंगे वो यहाँ पे होने वाला है आरसीएफ के बारे में। ओके, सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है आज लगभग, अ, four point five seven percent का कैंडल है और इसमें भी इसको भी मैंने जो है डिटेल में बात किया हुआ है। सेम कॉन्सेप्ट है, अगर आप यहाँ पे देखोगे वॉल्यूम्स काफ़ी इंक्रीज हो रही है यहाँ पे। और, अ, अगर आप थोड़ा और गौर करो, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे इसको ऊपर करता हूँ जाके आपको, ताकि आपको थोड़ा अच्छा क्लियर व्यू मिल सके। तो यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल्स के वॉल्यूम है वो ज़्यादा है, जो रेड कैंडल का वॉल्यूम है वो कम है। ग्रीन कैंडल का वॉल्यूम ज़्यादा हो गया, रेड कैंडल का वॉल्यूम कम हो गया, ग्रीन का ज़्यादा रेड का कम, ग्रीन का ज़्यादा रेड का कम, ग्रीन का ज़्यादा रेड का कम, ग्रीन का ज़्यादा, फिर यहाँ पे रेड का ज़्यादा हुआ लेकिन उससे भी बहुत ज़्यादा ग्रीन का हो गया। तो ये चीज़ है, यहाँ पे ये दिखाना चाह रहा है, ये वॉल्यूम ये हम हमें बताना चाह रहा है कि यहाँ पे जो है ऊपर जाने के लिए मार्केट ज़्यादा इंटरेस्टेड है, ग्रीन बायर्स इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा छोटा सा एसएल मिलेगा, दोनों जगह आप रख सकते हो, यहाँ पर भी यहाँ पर भी मैंने डिटेल में बता दिया है कब कैसे कहाँ पे रखा जा सकता है, मैं क्या कर रहा हूँ सब आपको उस वीडियो में पता चलेगा। इसको भी मैंने डिटेल में बात बताया हुआ है, टारगेट भी किस तरह से क्या करना है मैंने उसी वीडियो में बताया हुआ है, जो कल आने वाला है अराउंड सात साढ़े सात बजे, आप सात बजे पकड़ लो, सात बजे आ जाएगा एग्जैक्ट। ओके, इसके साथ और भी दो स्टॉक्स है जिसको मैं आगे इसी चैनल पे जो है डिस्कस करूंगा डिटेल में, और अपडेट आपको कहाँ मिलेगा जिसको आप देख रहे हो उस चैनल पे। ओके, अगर आप यहाँ पे देखोगे इसमें भी एक बहुत अच्छा वॉल्यूम था, वॉल्यूम्स लगातार यहाँ पे भी इंक्रीज होते हुए हमें दिख रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रीन कैंडल का वॉल्यूम ज़्यादा है, रेड का वॉल्यूम कम है, रेड का वॉल्यूम कम, ग्रीन का वॉल्यूम ज़्यादा, रेड का वॉल्यूम कम, ग्रीन का वॉल्यूम ज़्यादा, फिर रेड का वॉल्यूम कम। सेम सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी वही चीज़ आप, आपको दिख रहा होगा। हाँ, सेलर्स आज काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे इसमें, आप इसको काफ़ी दबाने की कोशिश की गई है। ब्रेकआउट आज इसको मिल जाता बट नहीं मिला। अब देखते हैं इसमें बहुत ही जल्द ब्रेकआउट आने वाला है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे सेलर्स बार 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 इसको ऊपर से प्रेस कर रहे हैं बार बार, और बायर्स इसको लगातार ऊपर लेके जा रहे हैं। अगर आप देखोगे पहले जो है यहाँ पे सपोर्ट कहाँ पे बन रहा था, आप इस चीज़ को देखो, पहले सपोर्ट बना यहाँ पर, फिर सपोर्ट यहाँ पर, फिर सपोर्ट यहाँ पर, फिर सपोर्ट यहाँ पर, मतलब सपोर्ट्स जो है ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं, लोज ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो है बायर्स स्ट्रांग है एंड लगातार सपोर्ट जो है ऊपर की तरफ शिफ्ट होते जा रहा है। और इसके साथ देखोगे रेजिस्टेंस भी जो है बहुत वीक पड़ रहा है, रेजिस्टेंस भी जो है एक जगह पे नहीं रह पा रहा है, वो भी लगातार ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। मतलब यहाँ पे क्या है कि सेलर्स यहाँ पे वीक पड़ रहे हैं और वॉल्यूम भी हमें वही बताता है। तो यहाँ पे बहुत जल्द हमें अच्छा ब्रेकआउट देखने मिल सकता है। और यहाँ पे भी जो है आप इसे प्लान कर सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा लोड कर लेता हूँ चार्ट। ओके, सो यहाँ पे अब आप देख सकते हो कि आप एक नॉर्मल सा साढ़े पाँच परसेंट के आसपास का एसएल यहाँ पे रख सकते हो एंड टारगेट जो है यहाँ पे आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो यहाँ पर भी कुछ क्वांटिटी अगर आप चाहो तो एक टारगेट पे रख सकते हो। बाकी आप अपने हिसाब से जो है one is to two, one is to three जिस तरह से आपको चाहिए आप ले सकते हो। तो यहाँ पे आ, मैं तो बोलूँगा कि यहाँ पे जितना हो सके आप ट्रेल करो, जितना हो सके ट्रेल करो। टारगेट यहाँ पे कंफर्म मत रखो, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा तो वो मैं आपको कहाँ अपडेट करूँगा, इसी चैनल पे आपको अपडेट करूँगा। उसके साथ एक और है, और इन सबको मैंने अभी डिस्कस नहीं किया हुआ है लेकिन जल्दी डिस्कस करूंगा। तो अगर आपको डिटेल में डिस्कशन चाहिए this channel is for you. अगर आप इसमें भी देखोगे तो सेम सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी हमें दिख रहा है। वॉल्यूम्स जो है ग्रीन कैंडल में बहुत ज़्यादा है, रेड कैंडल में बहुत कम है, और यहाँ पे लगातार वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है और स्टॉक ऊपर जा रहा है। ब्रेकआउट यहाँ पे आज हमें मिल चुका है अगर आप देखोगे तो। और इस कैंडल के लो पे जो है, लो के थोड़े नीचे लो का थोड़ा नीचे आप ऐसा लगा सकते हो एंट्री के बाद जो है यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम में देखने मिल सकता है और टारगेट आप जो है अपने हिसाब से जो है डिसाइड कर सकते हो। बाकी मैं इस इस चैनल पे बताऊंगा डिटेल में। तो बस यार अब एंड करते हैं इसी वीडियो को यहाँ पे, आगे हम और भी बात करेंगे। अब देखो मैं मैंने इस चैनल पे भी यही बात बोली हुई है, एक वीडियो जो आने वाला है जो मैं कह रहा था उसमें मैंने बोली हुई है, आज भी इस चैनल पे भी कहता हूँ क्योंकि दोनों यार मेरे ही चैनल है, दोनों पे जो है आप सब्सक्राइबर्स, आप फैमिली हो, आप ही व्यूअर्स हो। तो मेन पॉइंट ये है जो इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं उन्हें फ़ायदा होगा, अगर उस वीडियो को भी एंड तक देखोगे तो भी आपको वही फ़ायदा होगा। तो फ़ायदा क्या है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सबसे पहली चीज़ कि रेलवे स्टॉक्स तो बहुत भागे, ठीक है, रेलवे स्टॉक्स में बहुत रैली थी, लेकिन क्या सारे रेलवे स्टॉक्स में एक जैसी रैली थी? ये क्या आ गया बीच में, ओके सो इसे हटा लिया जाए। हाँ, तो क्या सारे रेलवे स्टॉक्स में सेम रैली थी? क्या सारे railway stocks upper circuit upper circuit कर रहे थे? नहीं, कुछ रेलवे स्टॉक्स में अपर सर्किट जा रहा था, कुछ रेलवे स्टॉक्स में नहीं जा रहा था, कुछ रेलवे स्टॉक्स ज़्यादा ऊपर थे, कुछ कम ऊपर थे। और अगर आप देखोगे कि कुछ रेलवे स्टॉक्स बहुत भागे हैं, लेकिन कुछ रेलवे स्टॉक्स इतना भागे हैं, भागे दोनों हैं, लेकिन फ़ायदा किसमें ज़्यादा है? इसमें ज़्यादा है। तो आपको ये पहचानना होगा खुद से भी या फिर मेरे बातों से भी कि यहाँ पे जो है किस में आपको आपका खुद एनालिसिस चाहिए होगा, इसके लिए आपको कोई हेल्प नहीं करने वाला, आपको खुद डिसाइड करना है कि यहाँ पे कौन सा स्टॉक ज़्यादा परफॉर्म करेगा। अच्छा, जैसे मैंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने जो है R V N L discuss किया हुआ है, R V N L IREDA discuss किया हुआ है। तो इनमें जो है अच्छी रैली थी, बहुत बहुत अच्छी रैली थी। और ये जो है ये स्टॉक gsfc नाम है, ठीक है, आप इसको भी देख सकते हो, अच्छा है। बाकी यहाँ पे जो है एक बहुत अच्छी रैली थी आर वी एन एल में, आईरेडा में भी अपर सर्किट्स चल रहे थे, I R F C ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। वहीं पे कुछ रेलवे स्टॉक्स थे जिन्होंने परफॉर्मेंस दी नो डाउट, लेकिन उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया। तो ये आपके एनालिसिस पे डिपेंड करता है, ये ना मुझे पता है कि क्या होने वाला है, ना आपको पता है, ना किसी को पता है कि आगे कौन सा स्टॉक ज़्यादा भागेगा। सिर्फ हम एनालिसिस कर सकते हैं, मैं भी करूंगा, आप भी करना, और एनालिसिस करके ये पता करने की कोशिश करना कि किसमें जो है ज़्यादा मोमेंटम एक्सपेक्टेड है, किसमें ज़्यादा मोमेंटम आ सकता है। और उसके बाद जो है आप उसमें अगर ज़्यादा एलोकेशन करोगे, कंपेरेटिवली मैं ऐसा नहीं कह रहा कि सारा उसी में आप एलोकेट कर देना, पता चला कि ये कैलकुलेशन गलत हो गया, क्योंकि नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है हम, गलत हो सकता है। अगर कैलकुलेशन गलत हो गया और आपका वही स्टॉक सबसे कम चला, बहुत ख़राब किस्मत की बात मैं कह रहा हूँ, तो इस केस में जो है आपको फिर कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि चलेंगे यार स्टॉक्स ऊपर नीचे चलेंगे अगर फर्टिलाइजर ओवरऑल सेक्टर चलेगा तो। तो वही चीज़ अपोजिट भी हो सकता है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत डाइवर्सिफाई ज़रूर करना, लेकिन हाँ आप अपने कन्विक्शन के हिसाब से किसी में थोड़ा ज़्यादा एलोकेशन कर देना, किसी में थोड़ा कम करना, किसी में उससे कम करना, किसी में ना के बराबर कर देना, किसी में बहुत ज़्यादा कर देना, अपने हिसाब से। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना। ये सब छोटी छोटी बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए। और इसी के साथ आ, कोई भी किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं था। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, काफ़ी मैंने स्टॉक्स डिस्कस किए। जय हिंद एंड thanks for watching.